Hello aspirants, strategy for the UPSC aspirant. What should be the best strategy for the UPSC aspirant? बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं और इसके लिए बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स ब्राउज भी करते हैं कि ये टॉपर का क्या स्ट्रेटजी था, ये टॉपर का क्या स्ट्रेटजी था। पर ट्रस्ट में कोई भी स्ट्रेटजी हमेशा से कस्टमाइज्ड होना चाहिए। The strategy which suits to your position, suits to your environment, suits to your personality, suits to your study habit, वो स्ट्रेटजी होना चाहिए। We cannot copy and paste others strategy and lifestyle to our lifestyle and strategy, isn't it? हम लोग तो ऐसा नहीं कर सकते। हाँ, but without strategy if you are preparing for this examination is like I am having a vision without strategy and that is nothing but illusion. Yes, strategy without execution is also useless. Even execution without strategy is also useless and it is aimless also. है ना? तो स्ट्रेटजी में क्या है कि before you are cutting the tree you should sharpen your axe. आपको कुदाल को मजबूत करना है जब आप ट्री को कट कर रहे हो। वो वो वाला एक्स नहीं है, ई एक्स वाला। हाँ, you have to leave your axe and sharpen your axe, क्योंकि past is there for the reference, isn't it? But not for residence. Past reference के लिए होता है, रेसिडेंस के लिए नहीं होता कि वहाँ पे रहते रहो, देवदास बन के बैठे रहो, तेरे नाम करते रहो, वैसा नहीं होता है कि मुझे ये नहीं मिला, मुझे वो नहीं मिला। तो leave your axe and sharpen your axe. अब क्या होता है कि जैसे जो एस्पिरेंट, जो बंदा जिसको मॉर्निंग में पढ़ के पढ़ने की आदत है, उसको रात में जगाओगे, पढ़ने बोलोगे, बेचारा कैसे पढ़ेगा? है वो कैसे पढ़ेगा बताओ तो। सेम चीज़ अगर किसी टॉपर का मैंने interview पढ़ लिया तो वो बोलता था कि मैं रात भर पढ़ता था, ठीक है, तो पर दिन में तो सोता था ना। तो in the same way we can not copy and paste other strategy. Every strategy should be customized. Identify your strengths, identify your situation. क्यों बोल रहा हूँ मैं? क्योंकि कुछ लोग ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं तो उनके लिए timings and strategy a bit different होगा। उनको एक अलग टाइम पे अलग माहौल में प्रिपेयर करना पड़ेगा। हो सकता है उसको लाइब्रेरी में जाके पढ़ना पड़े। एक वर्किंग वीमेन है ना, या वर्किंग पर्सन, या जो वर्किंग जो ऑफिस में जाता है या कॉलेज में जाता है, उसको कैसे पढ़ाई करना है, ऑफिस में कैसे पढ़ाई करे, उसका अपना स्ट्रेटेजी होगा। एक वर्किंग वीमेन के लिए स्ट्रेटेजी ऐसा होगा जिस समय उसका बेबी सो रहा है, जिस समय उसके हस्बैंड का रिस्पॉन्सिबिलिटी या जो इन लॉज का रिस्पॉन्सिबिलिटी कम हो, या जिस समय वो नोटिसेबल नहीं है उस समय वो करे।
जो वर्किंग एम्प्लॉय है वो ऑफिस में जब जाता है तो वहाँ पे न्यूज़पेपर ही पढ़ सकता है वो, और newspaper is also worth of it, because if you want to be selected read the newspaper, if you don't want to be selected don't read the newspaper for this exam. क्योंकि पाँच पाँच से छः सब्जेक्ट पैरेलली प्रिपेयर होते हैं अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो। तो it means strategy is different for everyone. इसलिए क्या है, कुछ लोग होते हैं कि अपना स्ट्रेटेजी नहीं बना सकते, इसलिए क्या गुरु की जरूरत होती है, इसलिए गाइडेंस की रिक्वायरमेंट होती है कि मेरे लिए हिसाब से मेरा स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए। तो वो आपसे पूछता है आपके स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस क्या हैं, है ना। वीकनेसेस भी इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि आप खाना खाने के बाद नहीं पढ़ पाते हैं, that could be one of the weakness, but morning में बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। इन द सेम वे कौन सा टाइमिंग कौन से स्टडी के लिए अच्छा होता है। जैसे नॉर्मली लोग मॉर्निंग में न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, पर मॉर्निंग में हमारा कंसंट्रेशन भी अच्छा होता है। तो we are not the layman, we are the aspirants. तो इट मीन्स जब बुक्स पढ़नी है, फिजिकल बुक्स पढ़नी है, हार्ड बुक्स पढ़नी है, उस समय मैं हो सकता है कि मॉर्निंग का टाइम चूज करूँ। इनफैक्ट मेरे कैजुअल टाइम में मैं उस न्यूज़पेपर को रीड करूँ। तो I am not reading the newspaper in the morning. That could be one of the strategy that might suit to you, isn't it? वैसे क्या है, इवनिंग में राइस नहीं खाते या नाइट में राइस नहीं खाने से थोड़ा सा अच्छा नींद आती है, आ, कम नींद आती है, पढ़ाई अच्छे से होती है, वो भी एक अच्छा तरीका है, है ना। आप, वो आपके वो सूट करता है, पर कुछ लोग भाई भात नहीं रहेगा, राइस नहीं रहेगा तो मैं तो जी ही नहीं पाऊंगा, मेरा मोटिवेशन खत्म हो जाएगा। <laughs> तो उनको मैं ज़बरदस्ती कैसे पढ़ाऊँ, है ना, ज़बरदस्ती कैसे खिलाऊँ। स्ट्रेटजी। हाँ, अब देखो हम लोग बोलते हैं कि हमारा मोटिवेशन अप डाउन होता है और स्ट्रेटजी हमारा उसके उसको फॉलो नहीं कर पाते जो हम लोग ने सोचा था। इट हैपन्स। क्या है कि यू आर नॉट रोबोट कि आप जो स्ट्रेटजी बनाए थे एग्जैक्टली वही फॉलो हो। इवन जो लाइफ में आपने थॉट लिया था क्या वही चीज़ आगे बढ़ रहा है, नहीं होता। It keeps on changing. Even the people you have chosen, it also keeps on changing. आपने हो सकता है मरने जीने की कस्में खा ली थी, वो भी चेंज हो गया। तो strategy suits on that year also. इस साल का मेरा स्ट्रेटेजी अलग हो सकता है, अगले साल का अलग हो सकता है। नंदिनी की जो थी 2016 की शायद टॉपर थी 2016 की, उसने स्टार्टिंग में पढ़ाई बहुत किया और लास्ट ईयर वो आईआरएस मिला उसको, मतलब 2015 में उसको आईआरएस मिला। और 2016 और 2015 के preparation में बस इतना डिफरेंस था कि उसने सिर्फ आंसर राइटिंग किया। तो 2016 में उसका स्ट्रेटेजी था to stress on, to focus on answer writing, and 2015 में क्या था उसका कि grab the knowledge, grab the content.
तो स्ट्रेटजी ईयर टू ईयर भी चेंज हो सकता है, मतलब स्पेशल, टेम्परेंट एंड पर्सनल तीनों लेवल पे चेंज हो सकता है। स्पेशल क्यों बोल रहा हूँ? आप अपने जगह पे जहाँ पे पढ़ रहे हो वहाँ पे स्ट्रेटजी अलग होगा, जहाँ पे जिस रूममेट के साथ पढ़ाई कर रहे हो तो उसके साथ अलग होगा, भाई उसके साथ एडजस्टमेंट करना है, खाना बनाना है, हो सकता है खाना जुगाड़ भी करना है, दोनों चीज़ें होती है, isn't it? तो I can not paint whole of the canvas with a single brush, हर किसी का सिंगल स्ट्रेटेजी नहीं होता। तो never copy and paste and never copy others strategy in your lifestyle. अपना बनाओ, नहीं होता तो टीचर से पूछो, है ना, सर ऐसा करूँ वो ठीक है कि नहीं है। पेरेंट्स से पूछ सकते हो, parents know you very well, though they don't know the UPSC examination, it might happen, but they know you well. तो इसलिए अपना कस्टमाइज स्ट्रेटेजी बनाओ, ठीक है। चलो बाय।